Doston hamare channel gyan bhandhar में आपका बहुत बहुत swagat है। आज हम जानेंगे एक ऐसे अद्भुत गांव के बारे में जहां सिर्फ Sanskrit बोली जाती है। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अंग्रेजी और हिंदी भाषा को सुनने की हम सभी को आदत है, ऐसे में हम दोनों भाषाओं का इस्तेमाल अपनी रोजाना की दिनचर्या में करते ही है। लेकिन अगर आपको Sanskrit भाषा बोलने को कही जाए तो आप नहीं बोल पाएंगे। Sanskrit बोलने की बात आए तो लोग Sanskrit में श्लोक तो सुना सकते हैं, लेकिन किसी से किम भो यानी कैसे हो पूछना बेहद अजीब होगा। लेकिन दक्षिण भारत का एक गांव मत्तूर जो बेहद ही खूबसूरत है, जहां सिर्फ Sanskrit भाषा का इस्तेमाल किया जाता है। शिमोगा जिले का ये गांव अपने Sanskrit भाषी लोगों के लिए खूब चर्चा में रहता है। तो आइये जानते हैं इस गांव के बारे में रोचक बातें। सन 1981 में जब शास्त्रीय भाषा को बढ़ावा देने वाली संस्था संस्कृति भारती ने मत्तूर में 10 दिवसीय Sanskrit कार्यशाला का आयोजन किया, तभी से वैदिक जड़ों की शुरुआत हुई। उडुपी के पास पेजावर मठ के सिद्ध पुरुष ने भी इसमें भाग लिया। गांव के लोगों ने 10 दिन तक 2 घंटे Sanskrit भाषा का अभ्यास किया। इसके बाद पूरा गांव Sanskrit बोलने लगा। फिर क्या था, Sanskrit यहाँ की आम बोलचाल की भाषा बन गई। यहाँ के लोग संकेती बोली का भी इस्तेमाल करते हैं। इस गांव में हर कोई Sanskrit भाषा को समझता है। अधिकतर लोग धारा प्रवाह भाषा ही बोलते हैं। अगर आप यहाँ घूमने जाएं तो बुजुर्गों के एक समूह को नदी किनारे वैदिक भजन गाते जरूर देखेंगे। यहाँ के लोग फोन पर बात करने से लेकर क्रिकेट ग्राउंड में झगड़ने तक Sanskrit भाषा का ही इस्तेमाल करते हैं। ये जगह किसी अजूबे से कम नहीं है। यही वजह है कि हिस्ट्री चैनल इस गांव पर डॉक्यूमेंट्री बना चुके हैं। बताया जाता है कि गांव में होटल की सुविधा नहीं है, फिर भी लोग इस गांव को देखने दूर-दूर से आते हैं। ऐसे में ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि यहाँ के लोग Sanskrit ही नहीं बल्कि देश की संस्कृति और परंपराओं को भी सहेज रहे हैं। यहाँ के लोगों की वेशभूषा से लेकर उनके खान-पान को देखकर इस बात का अंदाजा लगाना आसान है कि यहाँ के लोग की जीवन शैली अलग है। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद।